मतलब दोस्तों कैसे हैं आप सब? I hope बहुत अच्छे होंगे। आज बात करूंगी दोस्तों कि जो इंसान आपको छोड़कर जा चुका है वो इंसान आपके लिए रोएगा। जिंदगी भर का वशीकरण कैसे कर सकते हैं आप, कैसे आप उसे हमेशा के लिए अपना बना सकते हैं जिससे आप बहुत प्यार करते हैं, लेकिन वो किसी के लिए आप बहुत रोए हो, अब उसकी उल्टी गिनती शुरू हो गई है। वो इंसान आपसे कांटेक्ट करेगा, आपसे बातें करना पसंद करेगा, जो जो चीज़ें आप चाहते हैं कि आपके साथ हो वो वो चीज़ें आपके साथ होने लगेगी। लेकिन मैं आपको आज दो ऐसे कारण बताऊंगी जिससे ये पता चलता है कि आपका प्यार आपसे दूर तो जा ही रहा है, क्यों दूर जा रहा है ये आपको पता चलेगा। आपने ज़रूर सुना होगा कि जो आप सोचते हैं वो होता है, लेकिन आप वो सोच ही नहीं पाते हैं जो आपको चाहिए। इसलिए समस्या होती है कि आपका प्यार आपसे दूर चला जाता है। आज जो मैं तरीका आपको बताने जा रही हूँ, जो मंत्र आपको बताने जा रही हूँ, सिर्फ रात को सोने के पहले ग्यारह बार बोल दें और उसके बाद आप सो जाएं। इस मंत्र के बाद तो फिर कुछ और करने की आपको ज़रूरत नहीं है, ज़िंदगी भर का वशीकरण होगा। लेकिन उसके साथ कुछ ट्रिक्स भी बताऊंगी जिसे करना बहुत ज़रूरी है, इसीलिए वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए क्योंकि आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आप अपने पार्टनर को हमेशा के लिए अपने से बांधे रख सकते हैं। तो ईगो, जब आप से कोई दूर जाता है तो आप उसके सामने हमेशा गिड़गिड़ाते हैं, मुझे अपने आप से दूर ना करो, मुझे कॉल करो, मुझे मैसेज करो, तुम ये नहीं करते, तुम वो नहीं करते, बहुत सारी शिकायतें होती हैं, बहुत कुछ ऐसा होता है कि आप फोर्स करते हैं और सामने वाला का ईगो सेटिस्फाई होता है कि मेरे लिए कोई मरा जा रहा है। उस इंसान को आप में दिलचस्पी हो या ना हो, या उस इंसान को को पहले आप में दिलचस्पी थी अब नहीं है, लेकिन उस इंसान को ये बड़ा अच्छा लगता है कि आप उसके लिए परेशान हुए जा रहे हैं। और ऐसी स्थिति में वो इंसान आपके करीब तो नहीं आएगा, लेकिन वो इंसान खुश जरूर हो जाएगा। आपकी समस्या का समाधान नहीं हुआ, आप अपने आप को इस दुख से बाहर निकाल ही नहीं पाते। आप सोच रहे हैं कि आपकी तो जिंदगी बर्बाद हो गई, अब करूं क्या? वो इंसान आपको छोड़कर चला गया, आपके पास तो अब कुछ बचा ही नहीं, अब करूं क्या? आप अपने आप को कंट्रोल ही नहीं कर पाते, आप अपने आप को संभाल ही नहीं पाते, जिसकी वजह से वो इंसान आपके करीब फिर तो आता ही नहीं। आज जो मैं मंत्र बताने जा रही हूँ जिससे आप अपने आप को कंट्रोल कर पाएंगे, अपने माइंड को स्ट्रांग कर पाएंगे और बिना कहे अपनी बातें वहां तक पहुंचा पाएंगे, उसको वश में कर पाएंगे। दूसरा जो कारण है वो है कि आप अपने आप को एक्सप्रेस कर देते हैं, पूरी तरह से बर्बाद हो जाऊंगी अगर तुमने मुझे छोड़ दिया।
जब आप ज़रूरत से ज़्यादा किसी के सामने झुक जाते हैं तो वो इंसान आपकी वैल्यू करना बंद कर देता है। आप अपने मोबाइल पे, अपने सोशल मीडिया पे सैड स्टोरीज लगाना, सैड फोटोज़ लगाना, सॉन्ग लगाना शुरू कर देते हैं। अगर पार्टनर तो यही सोच रहा है कि आप उसके प्यार में दीवाना हुए जा रहे हैं या दीवानी हुए जा रहे हैं। अगर वो इंसान आपको छोड़ दे, या तो वो इंसान आपसे तंग आ चुका है आपके इन सारे हरकतों से, या आपका बैड लक चल रहा होता है और वो इंसान आपसे डिस्ट्रैक्ट होने लगता है और उस समय ऐसी हरकतें जो आप कर रहे हैं उससे वो इंसान और ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और आपको आपका प्यार नहीं मिलता। कैसे मिलेगा आपका प्यार? तो ये चीज़ें आप छोड़ दीजिए, ये बचपना छोड़ दीजिए। प्यार पाना है या फिर ज़िंदगी भर रोने में मज़ा आएगा आपको। आप पहले अपने इंटेंशन को सेट कीजिए कि आपको चाहिए क्या, आपको आपके पार्टनर का प्यार चाहिए या फिर सिर्फ उसके लिए ज़िंदगी भर रोने में आपको मज़ा आ रहा है। अगर आपको प्यार चाहिए तो आज अभी से आप सबसे पहले अपने वैल्यू को समझिए, क्योंकि जब आप हैं तो आपका प्यार है। तो वैल्यू सबसे पहले आपका है, आपके शरीर का है, आपके कॉन्फिडेंस का है, आपके ज़िंदगी का है। तो वैल्यू खुद को कीजिए, तभी आपका प्यार आपको वैल्यू करेगा। तो सबसे पहले जान लीजिए कि ये मंत्र आप जपेंगे तो आपकी वैल्यू बढ़ेगी, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आप जिस भी कार्य में है उसमें सफल होंगे, आप अपने माइंड पर काबू पा पाएंगे और अगले के माइंड पे भी आप काबू कर पाएंगे। जो आप सोचेंगे वो होने लगेगा इस एक मंत्र के जाप से। तो पहला काम आपको ये करना है कि सामने वाले को ये दिखाना बंद कर दें कि आप उसके लिए मरे जा रहे हैं। सामने वाले को, अपने पार्टनर को ये समझाना बंद कर दें कि मुझे फ़ोन करो, मुझे कॉल करो, मुझे मैसेज करो, ये सारी चीज़ें आप बंद कर दें। आपको क्या करना है, आप सबसे पहले अपने आप को शांत करें करें अगले को इग्नोर करें, क्योंकि वो आपको इग्नोर कर रहा है। आपकी वैल्यू है, अगर आपने अपनी वैल्यू पूरी तरह से घटा दी, अपनी वैल्यू को ख़त्म कर दिया, तो वो इंसान कभी आपके पास लौट कर भी नहीं आएगा। इनसे आप इसे शुरू कर सकते हैं। माँ कामाख्या का ये मंत्र बहुत ही प्रभावशाली मंत्र है। आपको हाथ पैर धोकर रात को सोने के पहले बेड पे लेट जाना है और ग्यारह बार इस मंत्र का जाप करना है, आंखें बंद करके। और ग्यारह बार मंत्र के जाप के बाद आपको वो विजुलाइज करना है जो आप अपने जीवन में चाहते हैं। आपको रोना नहीं है, अपने ऊपर कंट्रोल करना है, क्योंकि ये मंत्र इतना प्रभावशाली है कि जो आप उस समय करेंगे वही आपके जीवन में बढ़ेगा। अगर आप उस समय रोते हैं, याद करते हैं, परेशान होते हैं, तो जीवन भर आप रोते और परेशान होते रह जाइएगा। इसीलिए आपको ये मंत्र ग्यारह बार बोलने के बाद वही सोचना है जो आपको लाइफ में चाहिए। आप थोड़ा रोक कर रखिए और पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव सोचिए। दिन भर आपको पॉजिटिव सोचना है, पॉजिटिव ही बोलना है और पॉजिटिव ही करना है।
और 11 दिनों तक आपको अपने आप पर कंट्रोल रखना है कि आप कुछ भी निगेटिव नहीं सोचेंगे। बस ये करके देखिए, उसके बाद आपका प्यार अपने आप आपको कॉल करेगा, आपको मैसेज करेगा, उसके दिमाग में वो बातें जाएगी जो आप करवाना चाहते थे, कुछ भी अलग नहीं होगा। तो आप मंत्र को नोट कीजिए। मंत्र है ओम क्लीम नमो क्लीम क्लीम नमः। ये माँ कामाख्या का बहुत ही पावरफुल मंत्र है और जब आप इस मंत्र को जपते हैं तो ये बहुत विशेष वशीकरण होता है। वो इंसान वो सोचने पे मजबूर हो जाएगा जो आप उससे सोचवाना चाहते हैं। इसीलिए आप सब कुछ माँ कामाख्या पे छोड़कर अपने आप लाइफ में वो चीज़ें अट्रैक्ट होने लगेगी जो आपकी लाइफ को बहुत ही खूबसूरत बना देगी। आज की जानकारी यहीं तक है दोस्तों। आशा करती हूँ जानकारी आपको बहुत पसंद आई होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस कर ले, इस तरह की जानकारियाँ आगे भी आपको प्राप्त हो। Thank you so much. पहले नोट कीजिए।